मामला प्रेम प्रसंग का है, जिसमें अपने प्यार को पाने के लिए प्रेमिका उड़ीसा से मुंगेर पहुंच गई, जहां उसके प्रेमी के घर वालों ने उसे घर से निकाल दिया।
लड़का से बात हुआ कभी? उसका फैमिली वाला क्या बोला?
आपको बता दें कि 2 वर्ष पूर्व 22 वर्षीय युवती अनु नायक पिता मंडर नायक अपनी चचेरी बहन के साथ उड़ीसा राज्य अंतर्गत कालाघारी जिला थाना मदनपुर रामपुर माउल निवासी पटना में किराए के घर में रहकर सिलाई का काम करती थी और उसी के बगल में किराए पर बिहार राज्य के मुंगेर जिला अंतर्गत धरहरा थाना के शिवकुंड निवासी अविनाश कुमार पिता सिकंदर राय वहां रहकर मार्बल का काम करते थे।
लड़का से बात हुआ कभी? उसका फैमिली वाला क्या बोला?
आसपास रहने के कारण अनु नायक और अविनाश के बीच प्रेम प्रसंग हो गया और नज़दीकियां इतनी बढ़ गई कि दोनों ने सारे सामाजिक सीमाओं को तोड़कर एक दूसरे का होना चाहा और दोनों ने शादी करके भुवनेश्वर के शैलेश बिहार मोहल्ले में किराए का घर में रहने लगे और करीब 6 महीने साथ रहने के बाद मार्च 2023 में अविनाश बिना बोले वो अपने पैतृक घर बिहार के मुंगेर भागकर आ गया, जिसके बाद अनु नायक ने काफ़ी खोजबीन की पर वह नहीं मिला, ना ही फोन पर उसकी बात हुई, जिसके बाद थक हार कर अपने पति बने प्रेमी को ढूंढने अपने ममेरे भाई और एक रिश्ते में लगने वाली बहन के साथ मुंगेर के हेमजापुर उसके घर पहुंची, पर अविनाश के परिवार ने अविनाश से मिलने न दिया और ना ही उसे घर में रहने दिया, जिसके बाद वो हेमजापुर ओपी पहुंच ओपी अध्यक्ष को सारी बातें बताई, जिसके बाद ओपी अध्यक्ष ने पहल करते हुए उसे अविनाश के घर में प्रवेश दिला दिया, पर 5 दिनों के बाद फिर से घर वालों ने उसके साथ मारपीट कर उसे घर से निकाल दिया, जिसके बाद पुनः अनु ने हेमजापुर ओपी में आवेदन दिया और ओपी अध्यक्ष ने एफआईआर दर्ज कर धरहरा थाना भेज दिया।
लड़का से बात हुआ कभी? उसका फैमिली वाला क्या बोला? लड़का।
उसका जीजा क्या शादी किया था कि वो लड़का नहीं है, मार के पीट के भगा दिया और इधर ही आया हमारा घर में। तो हमको नहीं जानती हूँ तेरे को, तू चला जा बोल के मेरे को झगड़ा बहुत किया और सभी निकाल दिया मेरे को।
अच्छा।
फिर थाना पे गया, थाना वाले वो बोला कि नहीं उड़ीसा जाओ, उधर ही कुछ काम नहीं होगा बोला मेरे को।
हाँ। हम्म।
से वो काम कर रहा था
हम्म।
लड़का,
अच्छा।
उसका घर कहाँ है लड़का का?
वो सिंपल है।
इस मामले में अनु ने बताया कि वो चाहती है कि अविनाश को सजा दिलवाए, क्योंकि उसने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी है। खुलासा के लिए मुंगेर से इम्तियाज़ खान की यह रिपोर्ट।